नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका ARYAN ONLINE प्लेटफॉर्म पे। आज के इस current affairs सेशन में हम चर्चा करेंगे कुछ और महत्वपूर्ण बिंदुओं पर। अभिवादन स्वीकार कीजिए आप Rajesh Jain का। बगराम एयरबेस, बगराम एयरपोर्ट, जिसका संबंध अफगानिस्तान से आप मेरे पीछे मैप में देख रहे हैं, लाल डॉट जो लगा वो काबुल के उत्तर में है। क्यों चर्चा में है ये? अमेरिका ने अपना एयरबेस बना रखा था, इसको यहाँ से खाली किया और अभी कुछ दिनों पूर्व यहाँ पर चीनी हलचल देखी गई है, जो एक चिंता का विषय है क्षेत्रीय सुरक्षा के लिए भारत के दृष्टिकोण से। तो चीन ने अपने यहाँ पर कुछ इवेंट शुरू करने का प्रयास किया है और ऐसा माना जा रहा है कि शिंजियांग प्रांत, जिसे पूर्वी तुर्किस्तान भी कहा जाता है, वहाँ पे उइगर मुस्लिमों पर नज़र रखने के लिए उसने इस एयरबेस को चुना है। आपको ये ध्यान रखना है कि बगराम एयर एयरबेस जो है वो अफगानिस्तान में कहाँ पर है, तो अफगानिस्तान में ये आ जाएगा अपने उत्तर पूर्व दिशा में, लगभग अपने मध्य पूर्व में ये बगराम एयरबेस आ जाएगा। पहले मैंने एक चर्चा की थी कंधार एयर एयरबेस की, जब अटल बिहारी वाजपेयी सरकार के समय भारत का एक बोइंग हाईजेक हुआ था और कुछ आतंकवादियों को छोड़ा गया था, तो आरएसपी में ये प्रश्न प्रश्न पूछा गया था कि कंधार जो एयरबेस है वो कहाँ पर है, तो दक्षिणी अफगानिस्तान में है। तो ये बगराम एयरबेस का भी आप ध्यान रखेंगे, एयरबेस का, ये काबुल के उत्तर में है। Next, Quad, Q U A D, Quad आपने नाम सुना होगा। चीनी प्रभुत्व को नियंत्रित करने के लिए विश्व के चार देशों ने एक संगठन बनाया है, इसको एशियाई नाटो भी कहा जा रहा है। और अमेरिका, जापान, ऑस्ट्रेलिया और भारत, इन चारों देशों ने मिलकर यह संगठन बनाया है, मुक्त, खुला और समृद्ध प्रशांत सुनिश्चित करने के दृष्टिकोण से। और मूलतः ये चीन की गतिविधियों पर नज़र रखने के लिए और उसके आक्रामक व्यवहार को नियंत्रित करने के लिए क्षेत्रीय सुरक्षा के हिसाब से इसका निर्माण किया है। चतुर्भुज सुरक्षा वार्ता इसको नाम दिया गया है और इसे क्वाड कहा है। तो क्वाड में कौन-कौन से देश हैं साथियों, आप ध्यान रखेंगे, अमेरिका, भारत, जापान और ऑस्ट्रेलिया। और इसका संबंध कहाँ से है, तो प्रशांत क्षेत्र से है, एशिया प्रशांत क्षेत्र से इस संगठन, इस संस्था का संबंध है। और मूलतः चीन के प्रभुत्व को नियंत्रित करने के लिए और उस पर नजर रखने के लिए इस संगठन को बनाया गया है। नेक्स्ट, छत्तीसवां राष्ट्रीय खेल गुजरात में और केंद्र अहमदाबाद। और इस खेल का जो सिद्धांत है वो खेल के माध्यम से एकता का जश्न, जो इसका की लाइन जो रखी है, खेल के माध्यम से एकता का जश्न। और इसका जो शुभंकर बनाया गया है वो सावज, जिसे एशियाई शेर कहा है, सावज जिसे एशियाई शेर कहा है, ये आपको ध्यान रखना है। पंचमूलीय झील चर्चा में रही है, भारत में तीन स्टेचू बड़े चर्चा में रहे हैं, statue of unity, statue of equality और बुद्ध की प्रतिमा। तो ये पंचमुली जो झील है उसका संबंध कहाँ से है? तो स्टेचू ऑफ यूनिटी से है, जहाँ सरदार वल्लभ भाई पटेल की प्रतिमा बनी है और इस झील में मगरमच्छ छोड़े गए हैं, ऐसा इस कारण से ये झील अभी चर्चा में रही है। भारत का पहला रेबीज मुक्त राज्य कौन सा बना है? तो गोवा। भारत का पहला रेबीज मुक्त राज्य जो बना है वो गोवा बना है। भारत सरकार ने भी एक हाल ही में नए मंत्रालय का गठन किया है, उस मंत्रालय का नाम है सहकारिता विभाग। भारत सरकार ने हाल ही में सहकारिता विभाग नए मंत्रालय का गठन किया है, ये आपको ध्यान रखना है। कूनो राष्ट्रीय उद्यान बड़ा चर्चा में रहा है, मध्य प्रदेश में है। क्यों चर्चा में रहा है? तो चीते आए हैं भाई यहाँ, कहाँ से आए हैं? तो नामीबिया और दक्षिण अफ्रीका से। एक चीता नामीबिया से आया है और बाकी के जो चीते हैं वो दक्षिण अफ्रीका से आए हैं। पहाड़ी समुदाय अभी चर्चा में है, क्यों? अभी गृह मंत्री अमित शाह जी ने कश्मीर में जाके पहाड़ी समुदाय को एसटी का दर्जा देने की घोषणा की है, तो आप ध्यान रखेंगे। विश्व कपास दिवस 2022 का जो विषय है वो कपास के लिए बेहतर भविष्य की बुनाई। हाल ही में प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र मोदी जी ने दिल्ली में एक प्रधानमंत्री संग्रहालय का उद्घाटन किया है। ये प्रधानमंत्री संग्रहालय कहाँ बनेगा? तो तीन मूर्ता, तीन मूर्ति भवन में, जो जवाहरलाल नेहरू का निवास स्थान माना जाता था, हेलिना स्वदेश निर्मित एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल, जिसका नाम है हेलिना, और इसका हाल ही में परीक्षण किया गया पोखरण पोखरण रेंज में। पोखरण रेंज जैसलमेर जिले में राजस्थान से संबंधित है। एक हाल ही में एक दुर्घटना हुई है, रोपवे दुर्घटना, ये त्रिकूट पहाड़ी पर हुई है। ये त्रिकूट पहाड़ी कहाँ स्थित है? देवधर जिला। ये देवधर जिला जो है वो झारखंड राज्य में आता है। एक स्वदेश निर्मित यात्री विमान का उद्घाटन हुआ है और रनिंग मोड में आ चुका है। डोर्नियर 228, इसका क्या नाम रखा गया है? डोर्नियर 228। ये स्वदेश निर्मित एक यात्री विमान है जो आप ध्यान रखेंगे। राष्ट्रीय ग्राम स्वराज अभियान, इसे चार वर्ष के लिए और बढ़ा दिया गया है। इसका नाम है राष्ट्रीय ग्राम स्वराज अभियान। पंचायती राज संस्थाओं की शासन संबंधी क्षमताओं को विकसित करने और उपलब्ध संसाधनों के अधिकतम उपभोग पर ध्यान केंद्रित करने के लिए इस संस्था का गठन किया है। हाल ही में भारत और अमेरिका की शिखर वार्ता हुई है, टू प्लस टू स्तर की वार्ता भी हुई है, ये मंत्री स्तरीय वार्ता होती है। इसके बारे में चर्चा हमने पिछले एपिसोड में भी की है। टू प्लस टू किसी भी देश के दो मंत्री कैबिनेट स्तर के, इसमें विदेश मंत्री और डिफेंस मिनिस्टर रक्षा मंत्री। भारत में एस जंग एस जयशंकर जी विदेश विदेश मंत्री हैं और राजनाथ सिंह जी, माननीय राजनाथ सिंह जी डिफेंस मिनिस्टर है, और यही इन्हीं के समकक्ष दो मंत्री अमेरिका के भी, वो भी डिफेंस और फॉरेन मिनिस्टर होंगे और इनकी वार्ता होगी। इसे टू प्लस टू वार्ता का नाम दिया गया है। भारत इस तरीके की वार्ता चार देशों के साथ करता है, अमेरिका, जापान, ऑस्ट्रेलिया और चौथा देश जो अभी हाल ही में बना है या समझौता किया है भारत ने उसके साथ इस तरह की वार्ता करने का, रूस। बाल्टिक राष्ट्र लिथुआनिया।
बाल्टिक राष्ट्र, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के समय रूसी साम्राज्य से तीन राष्ट्र अलग हुए थे। इसमें एस्टोनिया, लातविया और लिथुआनिया, ये तीन देशों के नाम आते हैं। तीनों देश इकोनॉमिकली बड़े साउंड हैं, बड़े मजबूत इनकी अर्थव्यवस्था है। ये नाटो के अंग है, यूरोपीय संघ के भी अंग है और इनका मानव विकास सूचकांक भी काफी उच्चतम श्रेणी, उच्च, उच्च, उच्चतम कैटेगरी में आता है। तो लिथुआनिया जो बाल्टिक राष्ट्र है, यहाँ पर भारत ने अपने दूतावास को प्रारंभ किया है। भारत का इससे कूटनीतिक संबंध पहले से था, पर किसी और देश की धरती से ये चलता था। तो ठीक पराग्वे में लैटिन अमेरिकन देश जहां पर हमने एक भवन बनाया है, ठीक उसी तरीके से बाल-, बाल्टिक राष्ट्र लिथुआनिया में भी हमने अपना दूतावास बना लिया है। नोबेल पुरस्कार 2022, प्रमुख नोबेल पुरस्कार 2022, टोटल पुरस्कार छह क्षेत्र में मिलते हैं। इकोनॉमिक्स में, शांति के क्षेत्र में, साहित्य के क्षेत्र में, रसायन के क्षेत्र में और फिजिक्स के क्षेत्र में और मेडिसिन के क्षेत्र में। आर्थिक क्षेत्र में जो इस बार नोबेल प्राइज मिला है वो बेनस बर्नार्ड, डगलस डब्ल्यू और डायमंड फिलिप एच, ये तीन व्यक्तियों को एक साथ मिला है। और इन्होंने क्या थ्योरी दी है तो बैंकों एवं वित्तीय संकटों पर शोध के लिए, बैंकों एवं वित्तीय संकटों पर शोध के लिए ये उन्होंने केंद्रीय विषय रखा और इसी रिसर्च पर उनको आर्थिक क्षेत्र में नोबेल प्राइज मिला है। साथियों आपको याद होगा अमर्त्य सेन का, अमर्त्य सेन को भी अर्थव्यवस्था के क्षेत्र में नोबेल प्राइज मिला था। भारतीय मूल के अर्थशास्त्री, उन्होंने एक कॉन्सेप्ट दिया था कल्याणकारी अर्थव्यवस्था, यानी कि किसी भी देश की जीडीपी का बढ़ना उस राष्ट्र की प्रगति का द्योतक नहीं है जब तक कि उस बढ़ी हुई जीडीपी का लाभ उस देश के निम्नतम तबके तक ना पहुंचे। ये कॉन्सेप्ट उन्होंने दिया था कल्याणकारी अर्थव्यवस्था के नाम से और उनको भी नोबेल प्राइज अर्थव्यवस्था के क्षेत्र में मिला है। शांति का नोबेल प्राइज मिला है, एक वकील हैं जो बेलारूस के हैं और दो संस्थाएं हैं, एक यूक्रेन की और एक रूस की। एल एस बिलाइत्सकी बेलारूस के अधिवक्ता हैं और मेमोरियल रूसी मानवाधिकार संगठन और सेंटर फॉर सिविल लिबर्टीज ये यूक्रेनी मानवाधिकार संगठन है, इन्हें शांति के लिए नोबेल प्राइज मिला है। हाल ही में ये देखा जा रहा है कि प्राय शांति के लिए नोबेल प्राइज उन्हीं लोगों को दिया जाता है जो जिस क्षेत्र में सबसे ज़्यादा अशांति होती है और विश्व को उस क्षेत्र से खतरा होता है, तो उस क्षेत्र में जो भी संगठन काम कर रहा होता है शांत शांति स्थापित करने की दिशा में, तो नोबेल पुरस्कार उस संस्था को दे दिया जाता है। साहित्य का पुरस्कार फ्रांसीसी लेखक हैं एनी एनक्स को, उनका लेखन लिंग, भाषा, वर्ग संबंध में मजबूत असमानताओं द्वारा चिन्हित जीवन की जांच करता है। रसायन का नोबेल प्राइज मिला है गैरी शार्पलेस अमेरिका के हैं, मॉर्टन मेल्डन डैनिश हैं ये, और केलो कैरोलिन आर ये अमेरिका के हैं। कार्यात्मक रसायन इन्होंने अपना विषय दिया था, इस पर उनको केमिस्ट्री में नोबेल प्राइज मिला है। इसका उपयोग कैंसर के उपचार में हो किया जाएगा। और फिजिक्स का नोबेल प्राइज मिला है फ्रांस की एलन एक्सेप्ट को, यूएसए की जॉन क्लॉजर को और ऑस्ट्रिया की एंटोनी को। क्वांटम प्रौद्योगिकी एक नए युग की शुरुआत उन्होंने की है और क्वांटम टेक्निक का क्या यूज होगा इसको अपन विस्तार से चर्चा साइंस के सेक्शन में, जनरल साइंस के सेक्शन में हम करेंगे। और चिकित्सा का, मेडिसिन का जो नोबेल प्राइज मिला है वो मिला है स्वंत पावे को मिला है। नियर नियंडरथल के जीनोम को अनुक्रमणित करना और मानव विकास का जो सभ्य, मानव विकास की जो सभ्यता रही है जिसमें अलग अलग नियंडरथल, क्रोमैग्नन, होमोसेपियंस अलग अलग प्रकार की स्पीशीज रही हैं, उनमें उन, उनके क्रमिक विकास को उन्होंने स्टडी किया और भविष्य में इसके आ, हमारे शरीर में प्रतिरोधक क्षमता को स्टडी करने में बड़ा उपयोगी सिद्ध होगा। ये मेडिसिन का नोबेल प्राइज हाल ही में दिया गया है। नियमित current affairs प्राप्त करने के लिए सब्सक्राइब कीजिए आप और बेल आइकन को दबाइए। ARYAN ONLINE नाम से यूट्यूब पर हम आपको रेगुलर current affairs के सेशन प्रोवाइड करवा रहे हैं। साथ साथ में हम जीके के भी महत्वपूर्ण बिंदुओं पर महत्वपूर्ण टॉपिक्स आपको उपलब्ध करवाते रहेंगे। तो भूलिए मत, सब्सक्राइब कीजिए ARYAN ONLINE, subscribe, bell icon को दबाना बिल्कुल ना भूलें ताकि आपको नियमित रूप से इसका लाभ प्राप्त हो सके।